Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में दोस्तों जो हम आपके लिए वैकेंसी लेकर आए हैं वो निकली है department of personnel and training में। जी हाँ दोस्तों, जो कि आता है ministry of personnel public grievances and pensions के अंतर्गत। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के थ्रू ये दोस्तों वैकेंसी निकली है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास है तो भी आप इस वैकेंसी को दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। सोने पे सुहागा बात यह है दोस्तों कि ये पक्की सरकारी नौकरी है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कौन कौन सी वैकेंसी है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एज क्राइटेरिया मांगा गया, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा गया है, क्या इसमें आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। उससे पहले आप सभी लोग हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बात की जाए दोस्तों अगर वैकेंसी की, जो वैकेंसी निकली है दोस्तों वो निकली है मल्टीटास्किंग स्टाफ की और हवलदार की। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इनकी क्वालिफिकेशंस की। अगर बात की जाए दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ की क्वालिफिकेशन की, तो इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास। किसी भी तरीके का कोई एक्सपीरियंस या सर्टिफिकेट डिप्लोमा कोर्स इसमें नहीं मांगा गया है। लेवल वन के तहत इसमें आपको दोस्तों सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। अठारह से पच्चीस साल तक की इसमें आपकी उम्र मांगी गई है। अगर बात की जाए नंबर ऑफ पोस्ट की, तो दोस्तों इसमें जो नंबर ऑफ पोस्ट निकली है वो निकली है ग्यारह सौ अट्ठानवे। बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी की। जो नेक्स्ट वैकेंसी निकली है दोस्तों वो निकली है हवलदार की। इस वैकेंसी को थोड़ा ध्यान से समझिएगा दोस्तों। हवलदार की दोस्तों जो वैकेंसी निकली है वो निकली है central board of indirect taxes and customs and central bureau of narcotics में। दोनों को मिला के दोस्तों जो नंबर ऑफ पोस्ट निकली है वो निकली है तीन सौ साठ। बात की जाए दोस्तों अगर central board of indirect taxes and customs के क्वालिफिकेशन की, तो दोस्तों इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन मांगी है वो मांगी गई है आप दसवीं पास होने चाहिए, लेवल वन के तहत इसमें आपको सैलरी मिलेगी। और दोस्तों अट्ठारह से सत्ताईस साल तक की इसमें आपकी उम्र मांगी गई है। बात करें दोस्तों अगर सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स के क्वालिफिकेशन की, तो इसमें भी दोस्तों आपकी जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है दसवीं पास, लेवल वन के तहत इसमें आपको सैलरी मिलेगी। लेकिन दोस्तों इसमें जो आपकी जो एज मांगी गई है वो मांगी गई है अट्ठारह से पच्चीस साल तक की। अब दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि ये आपको अप्लाई कैसे करना है, तो दोस्तों ये आपको Online अप्लाई करना है। एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आपको वहां जाना है, लिंक पे क्लिक करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने से पहले दोस्तों आपको एप्लीकेशन फ़ी भी पे करनी है। अगर आप जनरल ओबीसी कैटेगरी से है दोस्तों तो आपको सौ रुपये फीस पे करनी है। अगर आप एस टी, एस सी, वुमेन और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आपको इसमें कोई भी फीस पे नहीं करनी है। एप्लीकेशन फॉर्म का आप प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं दोस्तों फॉर फ्यूचर रेफरेंस। और दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने से पहले आप उसको एक बार गो थ्रू ज़रूर कर लीजिएगा। एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आपको 21 जुलाई से पहले पहले फिल करना है। इसमें दोस्तों आपको एज में रिलैक्सेशन भी मिलेगा। अगर आप एस टी एस सी से हैं तो आपको दोस्तों एज में रिलैक्सेशन मिलेगा पाँच साल का। अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा तीन साल का। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है दोस्तों तो आपको जो एज में रिलैक्सेशन मिलेगा वो मिलेगा दोस्तों दस साल का। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा जो इसकी लास्ट डेट है वो है 21 जुलाई 2023। यहाँ 21 जुलाई 2023 से दोस्तों पहले पहले आपको इस फॉर्म को फिल करना है। जो आपकी दोस्तों इसमें फीस रहेगी वो नॉन रिफंडेबल रहेगी दोस्तों। तो फॉर्म को बड़े ही ध्यान से फिल कीजिएगा दोस्तों। एडवर्टीजमेंट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। एडवर्टीजमेंट को अपने आप गो थ्रू जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग आवर वीडियोस.